किसान भाइयों नमस्कार। आज मैं आपको चरेखा इंडिया वर्मी कंपोस्ट खाद की यूनिट के फार्म पर हूँ और कहाँ पर हूँ इसकी पूरी जानकारी मैं आपको दूंगा। और आज आपको मैं एक नई जानकारी देने जा रहा हूँ। एक वस्तु तीन काम। गाय के गोबर से आप कैसे तीन चीज़ें ले सकते हो। वर्मी खाद बना सकते हो उससे, और उससे वर्मी वाश बना सकते हो, और उससे आप गोबर से खाद बना सकते हो। इसकी पूरी जानकारी मैं आपको दूंगा। हमारे साथ जो है पीएचडी डॉक्टर वर्मी कंपोस्ट खाद की जुड़ी हुई हैं, इनके फार्म पर हम हम आज हैं, उनसे आपका परिचय कराता हूं। नमस्कार मैम।
जी नमस्कार।
तो ये बताइए, हम आज आपके फार्म पर हैं, प्राकृतिक वर्मी कंपोस्ट खाद की आपकी यूनिट है।
जी।
हमने आपकी पहले भी एक वीडियो दिखाई थी जिसमें कि हमने अलग तरीके से हम वर्मी कंपोस्ट खाद कैसे बनाएं इसके बारे में बताया था।
जी।
आज हम दिखा रहे हैं कि प्राकृतिक आपने यूनिट बना रखी है, इसके बारे में बताइए कि कैसे कैसे आपने शुरू किया, बिल्कुल प्राकृतिक, इसमें कम खर्चे में।
जी, असल में मैं आपको बता दूं, हमारे पास यहाँ पे दो मॉडल हैं।
जी।
एक तो हमारा ये परमानेंट पिट का मेथड है जो आप ये सामने दिखा एक बार ये है, और इसमें क्या है, ये जो परमानेंट पिट है इसमें हमारा आप देख रहे होंगे जैसे ये अलग अलग बेड बनी हुई हैं, पिट्स बने हुए हैं, इनको हम पिट कहते हैं।
जी। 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 जी।
और ये पिट जो है ये तीन बारह बाई तीन बाई डेढ़ फीट की हैं।
जी।
बारह फीट इसकी हमने लंबाई रखी है, तीन फीट जो है हमने इसकी चौड़ाई रखी है और डेढ़ फीट इसकी गहराई, और ये स्टैंडर्ड साइज़ माना जाता है एक वर्मी कंपोस्टिंग यूनिट के लिए एक पिट का।
जी।
और ये जो बाहर आप देख रहे हैं ये हमने फर्श के ऊपर, पक्के फर्श के ऊपर, साइज़ सेम है लेकिन ये बाहर है कच्चे फर्श के ऊपर और वो पिट के अंदर है।
जी।
तो ये एक मेथड ये है।
जी।
और ये ऊपर जो आप जाली देख रहे हैं हरी ग्रीन शेड नेट इसे हम कहते हैं, और ये जो है डायरेक्ट इस पर धूप ना पड़े बेड में, और धूप से थोड़ा बचाव के लिए हम इसको लगाते हैं, थोड़ा ठंडक बनी रहे इसके अंदर।
जी। जी। जी।
तो इसलिए इस तरह का हमारा ये जो है वो पचास फीट का यहाँ पे ये हमारा सेटअप है, और ये हमें बीस साल हो गए इस यहाँ पे इस यूनिट के साथ।
अच्छा, तो ये बताइए जैसे इसे कम लागत में किसान भाई इसे कैसे कर सकते हैं और शुरुआत कहाँ से वो करें?
जी। देखिए, अगर किसी को करने की इच्छा और उसके पास अगर अपना गोबर है, नहीं भी है तो अगर वो गोबर की व्यवस्था कर दे तो बहुत कम लागत के साथ आप इसको ज़मीन में कर सकते हैं सीधा।
जी।
पिट बनाने की भी आपको आवश्यकता नहीं है, क्योंकि पिट में भी थोड़ा बहुत खर्चा तो हो ही हो जाता है।
जी।
तो पिट हमने तो इसको कमर्शियली हम इसको कर रहे हैं, और इसमें थोड़ा सा दिखने में भी अच्छा लगता है, इसमें प्रोडक्शन थोड़ा सा फ़र्क पड़ता है कि भाई पिट में है, फैलता नहीं है इधर उधर, तो हमारा तो ये मोटिव है। लेकिन अगर किसी को अपने इस्तेमाल के लिए और कम लागत से शुरू करना है तो वो सीधे ज़मीन के ऊपर कर सकते हैं इसको।
जी। जी।
और जैसे घास फूस के साथ जो भी आपका जैविक अवशेष बचता है, खेतों का कचरा हो गया, घर का जो किचन वेस्ट है, गार्डन वेस्ट है, डेयरी वेस्ट है, सारा का सारा इसमें इस्तेमाल करके आप इस तरह से जैविक खाद बना सकते हैं।
जी।
बीस दिन पुराना कम से कम आपको गोबर लेना है और जैसे केंचुए की खाद बनाई जाती है उस तरह से इसे बना सकते हैं। तो अभी हमारा जो ये है ये परमानेंट सेटअप है और एक हमारा जो दूसरा सेटअप है वो इस तरफ है और उसमें बिल्कुल आपकी कोई लागत ही नहीं आती है, सिर्फ केंचुए की थोड़ा बहुत लागत है, थोड़ा मतलब निम्न लागत में जो कर सकते हैं।
जी। जी।
इस जी।
जैसे कि हम आपका ये देख पा रहे हैं, आपने इसमें केले के पत्ते का इस्तेमाल किया गया है और कहीं पे हमने देखा है किसान भाई जो है पुराली का इस्तेमाल करते हैं, तो आपने यहाँ पर पुराली का ना इस्तेमाल करते हुए केले का पत्तों का इस्तेमाल किया है, इसका क्या कारण है?
जी जी जी। देखिए, इसकी मैं आपके दो तीन रीज़न है। आप इस्तेमाल करने को तो आप कोई भी ऑर्गेनिक मैटर इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं और यहाँ पे अगर आपके पास पत्तियाँ उपलब्ध नहीं भी होती तो आप इसमें जूट के जो बोरे होते हैं उनसे भी ढक सकते हैं।
जी जी।
लेकिन हमने इसमें केले की पत्तियाँ इसलिए ली हैं क्योंकि केले की पत्तियाँ बहुत अच्छी मानी जाती हैं वर्मी कंपोस्ट के लिए।
जी।
उसमें के केले में जो है वो केंचुआ भी बहुत अच्छे से आता है।
हम्म।
जैसे पुराली भी बहुत लोग इस्तेमाल करते हैं, तो पुराली को तो वैसे ज़्यादा इस्तेमाल में हम नहीं लाते हैं अपने यहाँ क्योंकि उसमें लिग्निन वगैरह होता है तो वो ढकने के काम तो कर सकता है, लेकिन उसको हम बेड के अंदर आप, मिलाने में हम अवॉइड करते हैं, हम नहीं मिलाते हैं पुराली को ज़्यादा, और ज़्यादा क्वांटिटी में तो बिल्कुल नहीं, लेकिन हाँ ढकने के लिए आप पुराली इस्तेमाल कर सकते हैं।
जी। जी।
लेकिन हम पुराली से नहीं ढकते हैं हमारे पास, क्योंकि यहाँ पर हमारे आसपास जो भी उपलब्ध है, क्योंकि हमारा साथ साथ ये भी है कि आप कम से कम खर्चे में इसको करें, तो जो भी उपलब्ध संसाधन आपके पास हैं आप उसे इस्तेमाल में ला सकते हैं।
जी।
अगर किसी के पास मक्की के डंठल हैं, सरसों की डंठलें हैं, या केले के पत्ते हैं, या वैसे भी अगर कोई खेतों का बचा हुआ जो जैविक अवशेष है, आप कुछ भी इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं।
जी।
ऐसा ज़रूरी नहीं है कि पुराली कोई ज़रूरी नहीं होता है, जिनको नहीं मिलता है पुराली क्या है कि आसानी से उपलब्ध हो जाता है, तो इस तरह से पुराली कर सकते हैं।
जी जी। जी।
लेकिन हमने केले इसलिए किया क्योंकि केला इसके लिए बहुत बेहतर माना जाता है।
जी, ये बताइए जैसे क्या कोई पहली बार बेड लगाएगा तो उसमें आपने इसमें और आपने आपकी दूसरी साइड का देखा था, काफ़ी बड़ा उसमें दूरी दी गई थी, तो इसमें बताइए आपने कितनी नीच इसका जो है गहराई रखी है और कितनी ये इसकी दूरी रखी है, लंबाई गुणा चौड़ाई?
जी। देखिए जी बिल्कुल, मैं आपको बता दूं, जो हमारी आपने दूसरी पहले एक वीडियो में जो बनाई थी उसमें हमने 40-40 मीटर की हमने बड़ी बड़ी बेड बनाई है, क्योंकि वो ज़मीन के ऊपर हो रहा है, उसमें काम करने में अगर आप कितनी भी लंबी बना लें आप सुविधा से उसमें काम कर सकते हैं।
हम्म। जी। जी।
इसमें भी वही सेम है, लेकिन क्या है ये परमानेंट स्ट्रक्चर है हमारा, तो परमानेंट स्ट्रक्चर में लेबर आसानी से काम कर सके, हम लोग आसानी से काम कर सके, इसलिए हम एक इसको स्टैंडर्ड साइज़ में हम इसमें करते हैं। ये तीन फीट जैसे चौड़ाई है, डेढ़ फीट गहराई है, बारह फीट इसकी लंबाई हमने रखी है। ये हमारी जो ज़मीन की उपलब्धता है उसके बेसिस पे है और हम इसमें आसानी से कैसे काम कर सकते हैं उसके कारण ये हमने इस तरह का बनाया हुआ है।
जो नया व्यक्ति है वो भी इसे आराम से कर सकता है।
जी बिल्कुल कर सकता है। और इसमें जब ये तीन फीट जो बीच की दीवार है इसमें हमने जो है वो बीच में होल्स रखे हुए हैं, इसमें छेद छोड़े हुए हैं।
हम्म। जी।
आ, अभी वो असल में इसमें अभी वो है, लेकिन देखिए यहाँ पर आपको कुछ कुछ कहीं पर दिख जाएंगे ये हाँ, इस तरह से इसका ये होता है कि हम इन बेड को अल्टरनेट भरते हैं।
होल्स वगैरह दिख दिख रहे हैं तो
अल्टरनेट का मतलब एक बार में एक छोड़ते हैं, एक भरते हैं।
अच्छा। जी।
अब इसमें आगे पीछे कंपोस्टिंग चलती रहती है।
जी।
जैसे आधी बेड में हमारी कंपोस्टिंग कंप्लीट हो गई है और आधी में हमारी अभी हमने शुरू की हुई है, तो जिसमें कंप्लीट हो गई है उसमें हम पानी डालना बंद कर देते हैं, फीड डालना बंद कर देते हैं, तो केचुए खुद ब खुद इन होल्स से दूसरे बेड में आ जाते हैं।
हम्म। अच्छा। जी।
तो आपको अलग से मेहनत नहीं करनी पड़ती है, क्योंकि जब वहाँ खाना ख़त्म हो गया, नमी खत्म हो गई, तो केंचुआ वहाँ से भागेगा, भागेगा तो बगल में उसको अवेलेबल है, वो यहाँ आ जाएगा।
जी। जी।
फिर इसी तरह से जब ये तैयार होने वाली होगी तब हम इसको खाली करके इसमें भर देते हैं। तो ऐसे हमारी पूरे साल भर और पूरे केंचुए अपने आप से इधर उधर ट्रांसफ़र हो जाते हैं इन बेड में।
जी।
तो ये स्ट्रक्चर आपको मुझे लगता है कि हमारे यहाँ ही शायद अब उपलब्ध होगा।
जी।
मैंने बहुत सारी वीडियोज़ देखी तो इस तरह का मुझे कहीं पर आ, मुझे भी नहीं दिखा।
ये बताइए केंचुए को भोजन की आवश्यकता कितने दिन के बाद होती है? जैसे क्या आपने बेड लगा दिया तो उसके बाद में उसके दूसरे भोजन, दूसरी बार जो भोजन की आवश्यकता होगी वो कितने दिन बाद होगी?
देखिए, केचुए को तो रोज़ ही भोजन चाहिए, चाहे वो कोई भी है, जीवित प्राणी है, उसे भोजन तो रोज़ चाहिए।
हम्म।
तो हम ये नहीं कह ये नहीं कहा जाता कि केचुए को कितने में चाहिए, वो रोज़ ही भोजन करता है।
जी।
लेकिन हमारे कहने का जब इसमें कंपोस्टिंग हो जाती है तो इसका मतलब इसमें भोजन की जो उपलब्धता है वो निम्न हो जाती है।
जी।
अगर फिर भी उसमें आपने भोजन उपलब्ध नहीं करवाया तो पहले केचुआ अपना साइज़ छोटा करता है अपने को बचाने के लिए, और बाद में अगर आपने नहीं करवाया तो वो तब वो बेड से बाहर चला जाता है, भाग हट जाता है बेड से, क्योंकि उसे भोजन तो चाहिए।
जी। जी।
तो हम इसलिए करते हैं क्योंकि हम बगल में उसके लिए खाना उपलब्ध यहाँ पे बेड में भोजन और नमी उपलब्ध करवा देते हैं ताकि वो बाहर ना जाके दूसरी बेड में ही जाए।
अच्छा।
तो वो आसान, वो तब तक बेड से बाहर नहीं जाएगा जब तक उसके लिए भोजन और नमी उपलब्ध है।
पानी की आवश्यकता कितने दिन बाद लगातार हमें करती रहनी चाहिए?
पानी की मौसम के हिसाब से पड़ता है। जैसे गर्मियों में जो है वो हम दूसरे तीसरे दिन डाल देते हैं और सर्दियों में कई बार हफ्ते दिन तक भी आवश्यकता नहीं पड़ती है।
हम्म। जी।
बाकी एक तरीका होता है कि हम इसे मुट्ठी में उठा के खाद को आरा से भींच दें अगर मुट्ठी, तो यहाँ पे पानी अगर पोरों में दिख रहा है तो समझिए इसमें नमी पर्याप्त है।
जी। जी। जी।
अगर टपक रहा है तो नमी ज़्यादा है, और अगर बिल्कुल यहाँ पोरों में पानी नहीं आया और वो डला ना बने तो समझिए कम है।
जी।
तो इस तरह से हम अपने जो जानकार हमारे जो लोग हैं, हाँ जी,
जो नया किसान है उन किसान भाइयों के लिए कौन सी जाति सही रहेगी, इसकी प्रजाति केंचुए की, नए किसान के लिए जो कम से कम केंचुआ उसमें मरे और उसे ज़्यादा उत्पादन मिल सके?
हम्म। देखिए, मेरा कहना है कि ये सब मौसम के हिसाब से होता है और क्लाइमेट के टेम्परेचर कैसा है।
जी। जी।
तो जहाँ गर्म जगह है वहाँ के लिए गर्मियों में जैसे यूड्रिलस बहुत अच्छा काम करता है, सर्दियों में आइसीनिया बहुत अच्छा काम करता है।
हम्म। जी जी। जी।
तो जैसे हमारी ये जो कोटद्वार वाली हमारी ये जगह है, यहाँ पे गर्मी और सर्दी दोनों में, सर्दियाँ भी बहुत अच्छी हैं, गर्मियाँ भी बहुत अच्छी हैं।
जी। हम्म। जी।
तो हम यहाँ पे दोनों तरह की वैरायटी अपने पेट में डाल के रखते हैं ताकि गर्मी आने पर यूड्रिलस अच्छा काम करता है, सर्दी आने पर आइसीनिया अच्छा काम करता है।
जी। जी।
तो हमें अलग से कुछ भी मेहनत नहीं करनी पड़ती है और हमारी जो खाद की जो क्वालिटी है और जो बनाने का जो क्षमता है वो हमेशा एक सी रहती है, बहुत ज़्यादा इफेक्ट होती नहीं है मौसम के हिसाब से।
जी। जी, ये हमारी जो वर्मिंग कंपोस्ट खाद तैयार की हुई है।
जी बिल्कुल, ये छनी हुई खाद है और ये देखिए आप बिल्कुल चाय की पत्ती के ताने की तरह बिल्कुल भुरभुरी सी हो गई है।
जी। जी जी।
तो ये तैयार वर्मी कंपोस्ट अब ये इसके बाद पैक हो जाएगी।
ये बताइए जैसे क्या ऐसे किसान अपने खेतों में डालें तो वो पैदावार में कितना मुनाफा ले सकते हैं, इसके बारे में बताइए।
देखिए, जब अग-, अगर कोई व्यक्ति पहले से केमिकल डाल रहा है तो उसको पहली बार में तो खाद थोड़ी ज़्यादा लगेगी, उसके बाद तीन साल तक अगर वो लगातार जैविक खाद इस्तेमाल कर रहा है तो जैसे वो केमिकल से ले सकता था उससे बेहतर ही प्रोडक्शन मिलेगा।
हम्म। जी।
और अ-, सही बात अगर आपको मैं बताऊं तो अगर आपका ऑर्गेनिक का सर्टिफाई हो जाता है आपकी, तो ऑर्गेनिक के रेट भी बहुत ज़्यादा हैं बजाय केमिकल से, तो वो तो मुनाफा कई गुना बढ़ जाता है।
जी।
क्योंकि अगर आप वैसे देखेंगे अगर ऑर्गेनिक और इन, तो ऑर्गेनिक तो आसानी से जो राजमा है वो सौ अस्सी है, और अगर आप ऑर्गेनिक हैं तो उसको आप ढाई तीन सौ चार सौ तक भी दे सकते हैं। तो इस तरह से ऑर्गेनिक का तो अपना आप में रेट ही अलग है।
जी, जैसे कि हम आपकी आगे बिल्कुल आपने सब्जियां उगा रखी हैं, यहाँ पर तो आपने इसमें तिरपाल भी नहीं लगाई हुई है, बिल्कुल एकदम जीरो बटे जीरो इसमें पैसा आपने इन्वेस्ट किया है। तो इसके बारे में बताइए, जैसे कि आप इसमें प्राकृतिक बिल्कुल सब्जियां ले रही हैं, नीचे आप वर्मी कंपोस्ट खाद की आपने बेड लगा रखी है, यूनिट लगा रखी है, इसके बारे में बताइए, इसे आ, कैसे कैसे आपने इसमें किया?
देखिए, ये सेम है उसी की तरह, लेकिन वो परमानेंट सेटअप है, उसमें हमारा, उसमें कोई भी अगर उसे शुरू करेगा तो बेड बनाने का खर्चे से लेकर ऊपर शेड नेट डालने तक का एक अपना खर्चा है, तो वो खर्चा उसे करना ही पड़ेगा।
हम्म। हम्म। जी। जी।
हम लोगों को क्या है कि सिर्फ बिजनेस ही नहीं दिखाना है, हमें ये भी दिखाना है कि आप कम से कम लागत में इसको कैसे कर सकते हैं।
जी। जी।
तो उसके लिए हमने ये एक अपना यहाँ पर एक मॉडल भी तैयार किया और ये बहुत फ़ायदेमंद ये मॉडल है।
जी।
मैं थोड़ा सा आपको दिखाना चाहूँगी।
जी।
जैसे ये नीचे आप देखिए, ये बेड का साइज़ तो हमारा वही है, लंबाई थोड़ी बदला ज़रूर बदल गई है और लंबाई का इसमें ज़्यादा वो नहीं होता है।
जी। जी। जी।
तो
जैसे इधर हम आपकी जो है भिलिया की सब्जी देख पा रहे हैं और आपकी जैसे जैविक है प्योर ये, आ, कि इसका स्वादिष्ट आपने खाती होंगी, कैसा रहता है इसके बारे में?
जी। जी। ये बहुत अलग स्वाद है और अगर आप मार्केट से ख़रीदें और अगर ये ऑर्गेनिक है तो बहुत स्वाद का ज़मीन आसमान का अंतर होता है।
हम्म। जी।
अगर हम ये सब्ज़ी अगर मैं बाज़ार से लेके खरीद ख़रीद के और बच्चों को खिलाती हूँ तो वो इतना पसंद नहीं करते हैं, जबकि अगर ये घर की हम सब्ज़ी खाते हैं तो वो बहुत अच्छे से खाते हैं, तो स्वाद का फ़र्क है।
हम्म, जी। जी। जी।
दूसरा मैं जो आपको इम्पॉर्टेंट इसमें बताना चाहती हूँ ये है कि अगर आपने इस तरह से ज़मीन के ऊपर बेड बना दिया, देखिए कई लोग पॉलीथीन इस्तेमाल करते हैं और कहते हैं कि केचुआ नीचे चला जाएगा इसलिए पॉलीथीन लगाती हैं।
जी। जी। जी।
मैं पंद्रह बीस साल से हम लोग इसको ऐसे ज़मीन में भी कर रहे हैं, देखिए आप, तो कहीं कोई पॉलीथीन नहीं लगी हुई है और इस पॉलीथीन नहीं लगने के ऐसा कोई नहीं है कि मेरे केंचुए यहाँ से भाग गए हों आज तक।
जी, बिल्कुल। जी। जी, थोड़ी सी केंचुए की स्थिति दिखाइए थोड़ा सा।
जी बिल्कुल, आ, ऐसा नहीं है कि यहाँ से केंचुए भाग गए हों, हमेशा इसमें इस समय थोड़ा सा गर्म हो रही है, दिन का समय है।
जी। अच्छा। जी, जी।
इसमें ये देखिए ये केंचुए हैं इसमें, और ये देखिए ये नीचे इस समय थोड़ा दिन के टाइम में असल में क्या होता है मैं आपको बताऊं, जैसे शाम होगी जैसे सुबह तो ये ऊपर आने लगते हैं।
जी, जी। जी। नीचे चला गया थोड़ा सा केंचुआ। हम्म। ये है।
जी ये है इसमें का, ये आईसीनी आपको ये दिख रहे हैं, ये इसमें ये हैं केचुए, ये केचुए हैं, ये देखिए ये इसमें।
बिल्कुल, बिल्कुल। अच्छा, इसमें आइसीनिया है। जी, जी।
तो और दिन के ये हमारी अभी जो बेड है ये बीस, बीस दिन पुरानी बेड है।
तो ये कितने कितने दिन की बेड होगी आपकी ये? हम्म। अच्छा, कितने दिन में तैयार हो जाएगी पूरी?
ये हमारी जो है लगभग दो महीने में पूरी तैयार हो जाएगी।
अच्छा, एक बेड लगभग कितना मुनाफा दे देती है जैसे नया बंदा कोई करे बिजनेस के पर्पज से?
देखिए ए अगर बिजनेस देखिए इसमें लगभग जो ये है इसमें हमारा जो है लगभग पंद्रह कुंटल का इसमें मटेरियल पड़ा हुआ है।
हम्म। जी।
ये जो है लगभग तीस परसेंट इसका बनकर आएगा।
जी।
तो आपको ये है कि मैं ये तो नहीं कहूँगी कि आप रातों रात करोड़पति बन जाएंगे या, लेकिन हाँ ये है कि एक अच्छा लाइफस्टाइल आप इसमें जी सकते हैं।
हम्म, जी जी। जी जी।
दूसरी बात यह है कि थोड़ा सा ये शेड वाली बात हमारी अधूरी रह गई।
जी।
ये शेड है, देखिए इसमें बेल हमने चढ़ाई हुई है, इसमें बांस के ये जो डंडे लगे पड़े हैं, कुछ हमारे पुराने एंगल है, मतलब कोई इसमें खर्चा हमने नहीं किया है।
हम्म, बिल्कुल। इसमें लकड़ी का भी इस्तेमाल कर सकते थे हम।
जो भी हमारे पास इस तरह से जो भी पड़ा था, ये पुराने देखिए एंगल पड़े थे, कुछ बांस के डंडे पड़े थे, तो हमने एक ऐसा छप्पर जैसा इसमें बना लिया, इसमें बेल चढ़ा ली।
हम्म, बिल्कुल जी। जी।
बेल चढ़ाने की वजह से नीचे बेड के लिए छाया हो गई है और ये बेल जो है ये यहाँ से पर्याप्त पोषण ले रही हैं।
जी।
तो ये ऑर्गेनिक सब्जी भी हो गई, इसकी शेड भी हो गई और नीचे बेड को छाया मिल गई। तो दोनों का एक एक ऐसा एक हमने सिस्टम तैयार कर दिया।
जी।
ये नेचुरल है और इसमें कोई खर्चा भी नहीं है।
अच्छा।
तो इस तरह से हमारे जो किसान भाई हैं वो इसमें शेड डाल सकते हैं। तो इसमें अंगूर की बेल आप लगा सकते हैं, लौकी, कद्दू, तरई, इस तरह से काफ़ी सारी बेलों का काम इस तरह से एक शेड बनाकर बहुत अच्छे से ये हो सकता
जी। हम्म। लगभग जो है इसमें पाँच किलो की बोरी जो कितने रुपए की मिल जाती है, लगभग क्या रेट रहता है किलो के हिसाब से इसका?
है। देखिए हमारा जो यहाँ का रेट है हम एनरिच करके भी देते हैं, तो हमारा सात से दस रुपये तक आसानी से चला जाता है। वो थोड़ा सा क्वांटिटी में भी फ़र्क होता है, बल्क में किसी को लेना है या किलो दो किलो का अलग रेट है, तो सात से दस रुपये किलो हमारी यहाँ यूनिट से आराम से चला जाता है।
जी। जी जी। जी। किसान साथियों, मैंने आपको वीडियो के शुरुआत में बताया था एक वस्तु तीन काम। आगे मैं आपको वीडियो दिखाऊंगा वर्मी वाश हम कैसे तैयार कर सकते हैं केंचुए खाद के द्वारा, तो उसकी वीडियो आपको मैं दिखाऊंगा आगे अगली वीडियो में दिखाऊंगा। जय हिंद, जय भारत, जय जवान, जय किसान। धन्यवाद।